नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। पांच बार टली रिलीज डेट, मेकर्स ने फूंक डाले पचानवे करोड़,लागत भी नहीं निकाल पाई थी फिल्म और बॉक्स ऑफिस पर हुई थी DISASTER. आज हम आपको एक ऐसी फिल्म का नाम बताते हैं जिसकी एक दो बार नहीं बल्कि पांच बार रिलीज डेट टली थी। मेकर्स ने फिल्म पर पानी पानी की तरह करोड़ों रुपए बहा दिए थे, लेकिन रिलीज के बाद मूवी बॉक्स ऑफिस पर चारों खाने चित हो गई थी। स्पोर्ट्स ड्रामा फिल्म जर्सी साल 2022 के अप्रैल महीने में रिलीज हुई थी। फिल्म के हीरो थे shahid kapoor और उन्होंने क्रिकेटर की भूमिका निभाई थी। जर्सी में अपने किरदार के लिए shahid kapoor ने खूब मेहनत की थी, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर उनका जादू नहीं चला था। shahid kapoor के अलावा Mrunal Thakur और पंकज कपूर भी फिल्म का हिस्सा रहे थे। जर्सी फिल्म में प्रीत कमानी, रोनित कामरा, शिशिर शर्मा और अन्य कई सितारे भी नजर आए थे। दरअसल shahid kapoor की जर्सी तेलुगु की जर्सी 2019 का हिंदी रीमेक थी, जिसमें नानी ने लीड रोल निभाया था और इस फिल्म का डायरेक्शन गौतम तिन्नानुरी ने किया था। नानी की जर्सी की सफलता के बाद साउथ मेकर्स ने इसे हिंदी में बनाने का फैसला किया। shahid kapoor को बतौर हीरो कास्ट कर जर्सी टाइटल से ही हिंदी फिल्म में फिल्म बनाई थी, लेकिन मेकर्स का दाव उल्टा पड़ गया। सिनेमाघरों में फिल्म ऑडियंस के लिए तरस गई थी, जबकि क्रिटिक्स से फिल्म को अच्छे रिव्यूज भी मिले थे। जर्सी फिल्म साल 2020 में ही बनकर तैयार हो गई थी, लेकिन इसे रिलीज होने में काफ़ी वक्त लग गया था। कभी कोविड नाइन्टीन तो कभी क्लेश की वजह से फिल्म की रिलीज, रिलीज डेट टलती रही थी। आपको जानकर हैरानी होगी कि shahid kapoor की जर्सी का रिलीज डेट पांच बार टला है। shahid kapoor की फिल्म को मेकर्स ने भारी भरकम बजट में बनाया था। जर्सी को बनाने में लगभग पचानवे करोड़ रुपए खर्च हुए थे, लेकिन कमाई बहुत कम हुई थी। यहाँ तक कि बॉक्स ऑफिस पर जर्सी अपनी लागत निकाल पाने में भी फेल हो गई थी। जर्सी बॉक्स ऑफिस पर बड़ी DISASTER साबित हुई थी। देश भर में फि-, फिल्म का टोटल बिजनेस सिर्फ 20 करोड़ रुपए रहा था। वहीं दुनिया भर में फिल्म सिर्फ 30 करोड़ रुपए का ही बिजनेस कर पाई थी। कलेक्शन के इस आंकड़े से फिल्म की हालत का अंदाजा लगाया जा सकता है। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.